Hello everyone, welcome back on my channel Nutan online study. तो हमारा सीरीज़ चल रहा था teaching aids के टाइप्स जो होते हैं, उसके हमने तीन पार्ट्स पढ़ लिए हैं, ठीक है। तो आज हम पार्ट फोर पढ़ रहे हैं, जिसमें हम जानेंगे overhead projector क्या होता है, ओ एच पी क्या होता है, ठीक है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कीजिए, मेरे हर वीडियो के आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, क्योंकि उससे रिलेटेड आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टीचिंग रिलेटेड सारे वीडियोज़ मिल जाएगी, जिसमें कि हमने जाना है teaching aids क्या होता है, teaching aids के टाइप्स क्या हैं और प्रिंसिपल्स क्या होते हैं बेसिकली, और उसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस देखा है, टाइप्स देख लिया है हमने, थ्री टाइप्स ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। तो आज पार्ट फोर में हम जानेंगे overhead projector क्या होता है और इंट्रोडक्शन, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। देखिए, जब जब एक टीचर पढ़ाती है क्लास में, क्लासरूम में, तो projected aid otherwise non projected aid use करती है। प्रोजेक्टेड एड क्या होता है, जो हम पढ़ रहे हैं जिसमें इलेक्ट्रिक जिसमें इलेक्ट्रिक की ज़रूरत पड़ती है टीचर्स को, वो थोड़ा कॉस्टली होता है in comparison with non projected aids. Traditional school में जहाँ पे आज भी जो है केवल प्रोजेक्ट नॉन प्रोजेक्टेड एड्स जैसे कि चार्ट, मॉडल, ये सभी यूज़ किए जाते हैं। तो हम तो फ़िलहाल प्रोजेक्टेड एड्स पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ओ एच पी, इसे ओ एच पी भी कह सकते हैं, overhead projector इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। जानेंगे कि overhead projector क्या होता है, एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन अगर मेरे चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर बी एड से रिलेटेड वीडियो तो मिलेंगे ही, एज वेल एज आपको पीडीएफ भी मिलेंगे, जो आपको I think किसी और चैनल पे नहीं मिलेंगे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे, तब आपको पीडीएफ ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देख लेते हैं ओ एच पी यानी overhead projector क्या होता है और शिक्षा के क्षेत्र में इसका क्या योगदान है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं overhead projector, basically overhead projector यानी ओ एच पी क्या होता है। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे बेसिकली ट्रांसपेरेंट रखा जाता है, जिसके जिसमें बाद में लाइट उसमें पुट किया जाता है। लाइट के रिफ्लेक्शन से आगे जो स्क्रीन होती है वो क्या होता है, उसमें कोई भी इमेज टीचर शो करके बच्चों को दिखा सकती है। इसे कहते हैं overhead projector, ठीक है। बहुत सारे स्कूल्स में आज भी ओवर overhead projector यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसे अगर मैप को शो करना है या तो कोई डायग्राम को शो करना है टीचर को, तो टीचर ओ एच पी यूज़ कर, करती हैं, जिसके माध्यम से क्या होता है कि जो टीचर होती है कोई छोटे से मैप को, इमेजेस को एनलार्ज करके बच्चों को दिखाती है, ठीक है। अब इसे कुछ डेफिनेशंस भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, According to Oxford dictionary, Oxford dictionary का क्या मानना है कि क्या है overhead projector? A piece of equipments that project an image on to a wall और screen so that many people can see it. यानी कि ये एक ऐसा माध्यम है, ये एक ऐसा इक्विपमेंट है जिसमें टीचर क्या करती है कि स्क्रीन पर या तो वॉल पर कोई इमेज को एनलार्ज करके शो करती है, ठीक है। इसका हमने आप, अ, मैं इसका पिक्चर शो कर दूंगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ओ एच पी दिखता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। हम्म, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे ओ एच पी किस तरीके से नज़र आता है। यहाँ पे, अ, जो है टीचर, ये देखिए, ये जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे टीचर ने एक इमेज रख दिया है, एक, एक फोटो कॉपी यहाँ पे अगर यहाँ पे आप देख सकते हैं रखा गया है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है कि ये ओ एच पी की मदद से यहाँ पे आप लाइट, यहाँ पे लाइट लगी होती है, यहाँ पे आप लाइट लगी होगी और जो यहाँ पे इमेज है वो इस पे आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ओ एच पी क्या करता है कि कोई भी इमेजेस को बड़ा एनलार्ज करके वॉल, अ, जो है वॉल पे या अदरवाइज स्क्रीन पे शो करता है। इसे ही ओ एच पी यानी overhead, overhead projector कहते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। अच्छा, अब देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू सी नसीमा 2005। यहाँ पे देखिए अकॉर्डिंग टू सी नसीमा, उन्होंने क्या कहा है कि O H P consist of a light source, a Fresnel condenser, a glass sheet platform on top of it, an overhead projection lens and a screen to project the laterally inverted image. यानी कि ओ एच पी क्या कहते हैं कि, सॉरी, नसीमा क्या कहते हैं कि जो ओ एच पी है यानी overhead projector में एक लाइट सोर्स होती है, कंडेंसर होता है, ग्लास शीट की ज़रूरत पड़ती है, ओवरहेड प्रोजेक्शन जो लेंस होती है उसकी ज़रूरत पड़ती है, उसकी सहायता से कोई भी चीज़, कोई भी इमेज को रिफ्लेक्ट करके, अ, जो है, अ, वॉल पर अदरवाइज स्क्रीन पर दिखाया जाता है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया कि overhead projector क्या होता है, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं इसके advantages भी होते हैं, ठीक है ना। इसके advantages तो सबसे पहला तो ये है कि कोई भी चीज़, कोई भी इमेजेस जो होती है टीचर उसको लार्ज करके दिखा सकती है, ठीक है। छोटा अगर इमेज टीचर शो करे पूरे क्लास को तो पॉसिबल नहीं है कि वो सारे स्टूडेंट्स को बराबर नज़र आए। तो इसके लिए बहुत हेल्पफुल है कि टीचर कोई भी इमेज को एनलार्ज करके बच्चों को दिखा सकती है। सेकंड है कि ईजी यूज़, ईजीली यूज़ हो जाता है, ज़्यादा उसमें कुछ ताम झाम की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। टीचर को केवल, अ, overhead projector की और एक जो इमेज शो करना है उसकी ज़रूरत पड़ती है।
और लेस टाइम कंज्यूमिंग है, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होता है। टीचर को अलग से कोई मॉडल बनाने की या तो उसकी कोई टेंशन नहीं होती है। केवल कोई इमेज है अगर बुक में है, कोई पिक्चर है तो उसको टीचर शो करके आसानी के साथ रिफ्लेक्ट करके और जो है दिखा सकती है, तो ज़्यादा उसमें टाइम कंज्यूम नहीं होता है, ठीक है। लाइट वेट, तो overhead projector जो होता है उसका जो वेट होता है वो भी थोड़ा सा बाकी जो प्रोजेक्टर्स हैं उनके हिसाब से इजी होता है और है, और क्या बोलते हैं, लाइट होता है। इसमें जो इमेजेस आती हैं वो भी ब्राइट ब्राइट आती हैं, अच्छे तरीके से आती है। एनहांस क्रिएटिविटी से क्रिएटिविटी एनहांस करने में भी मदद मिलती है और लो कॉस्ट है, ठीक है। बाकी जो हमने पढ़ा प्रोजेक्ट डीड्स जैसे कि LCD, जैसे जैसे हमने पढ़ा कि जो स्मार्ट smart board होते हैं, बाकी के जो प्रोजेक्ट डीड हैं उसके हिसाब से इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा कम है। और इसके लिए कोई स्पेशल रूम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर जो क्लासरूम में टीचर अब जिस क्लासरूम में पढ़ा रही है उसी क्लासरूम में टीचर इसको यूज़ कर सकती है। कोई अलग से स्पेशल रूम के लिए डार्क रूम में लेके जाने की ऐसा कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। आगे देख लेते हैं इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं, तो इसके डिसएडवांटेजेस भी देख लेते हैं, ठीक है। लिमिटेशंस इसके क्या हैं देखते हैं। अच्छा, सबसे पहला तो इसका लिमिटेशन है कि ये इलेक्ट्रिसिटी पर डिपेंड करता है। तो जितने भी प्रोजेक्टेड एड हैं उसके बारे में डिसएडवांटेजेस में आप ये लिख सकते हैं कि सभी जो प्रोजेक्टेड एड्स होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी पर चलते हैं, विदाउट इलेक्ट्रिसिटी वो काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इसका ये है। और इसका मेंटेनेंस जो होता है उसमें भी डिफ़िकल्टी आती है। ऑब्वियसली जो प्रोजेक्टेड एड्स होते हैं वो इलेक्ट्रिक पे वर्क करते हैं, तो उसको मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है बाय द टाइम, ठीक है। तो ये भी इसकी एक थोड़ी सी डिसएडवांटेजेस है। और इसके लिए स्किल्ड टीचर्स की ज़रूरत पड़ती है जिसको कि प्रोजेक्टेड एड किस तरीके से प्रोजेक्ट करना है, किस तरीके से यूज़ करना है, उसके बगैर टीचर तो कोई चीज़ प्रोजेक्ट करके दिखा नहीं सकती, बच्चे को समझा नहीं सकती है, ठीक है। तो इसके लिए इसके स्किल्ड टीचर की ज़रूरत पड़ती है जिसको टेक्निकल थोड़ी सी नॉलेज हो इस रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये हमने जाना part 4 में कि क्या होता है वो है ओ एच पी यानी overhead projector क्या होता है, इसके एडवांटेजेस देखा, उसका डिसएडवांटेजेस देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम part 5 में हम पढ़ेंगे opaque प्रोजेक्टर्स क्या होता है, जिसे episcope projector भी कहते हैं, ठीक है। तो वो हमारा लास्ट वीडियो होगा on the series, on this series types of teaching aids. अगर आपको कोई भी स्पेशल अगर आपको वीडियो चाहिए और रिगार्डिंग teaching aids और उसमें कि बहुत सारे जो पार्ट्स होते हैं उसमें अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with another B Ed related topic, and our topic would be opaque projector और episcope projector. Okay, till then bye bye and take care.